दोस्तों नमस्कार। आज जब ये वीडियो शूट हो रहा है तो आज है नवमी, नवरात्रों की नवमी, और ये वीडियो मैंने कुछ दिनों पहले एडवांस में इसलिए शूट करने की कोशिश करी है ताकि कुछ एक खास चीजें ऐसी हैं जो हम समय से कर लें, उनकी प्लानिंग्स कर लें। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं <clears throat> ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर, चौबीस अक्टूबर को क्या है और 24 अक्टूबर को हम क्या-क्या कर सकते हैं। These all are the things in this video. तो इसको शुरू से लेकर अंत तक बहुत ध्यान से समझें, विज्ञान के पॉइंट ऑफ व्यू से और ज्योतिष के पॉइंट ऑफ व्यू से मिक्स कॉम्बिनेशन करके आपको 24 अक्टूबर। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं 24 अक्टूबर को है क्या। <clears throat> शो में फर्स्ट टाइम आए हैं तो कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव लिखें, सभी के सभी लोग मिलके, और फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो एक एक करके बात करने वाले हैं 24 अक्टूबर के बारे में। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर को <clears throat> गुरु पुष्य नक्षत्र है, is one of the most powerful nakshatra in the astrology. कुछ ऐसे ज्योतिष में नक्षत्र होते हैं जो बड़े ताकतवर होते हैं, बड़े स्ट्रांग होते हैं, बड़े पॉजिटिव होते हैं। तो 24 अक्टूबर को गुरु पुष्य, एक होता है रवि पुष्य, एक होता है गुरु पुष्य। तो गुरु पुष्य नक्षत्र एक ऐसा नक्षत्र है जो साल में, पूरे साल में दो बार या तीन बार या बहुत ज्यादा करें तो चार बार, इससे ज्यादा नहीं आता। और जब ये आता है तो इस दिन को आपको मिस नहीं करना चाहिए। तो इस दिन क्या-क्या कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप हम समझ लेते हैं। आप पेन पेपर लेके नोट डाउन कर दीजिए। महिलाओं के लिए क्या जरूरी है, जिन बच्चों के बोर्ड के एग्जाम्स हैं उनके लिए क्या जरूरी है, जो लोग बीमार रहते हैं उनके लिए क्या जरूरी है, साथ में जो बुजुर्ग हैं उनके लिए क्या जरूरी है, हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप्स के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, घर की सुख शांति के लिए क्या इंपॉर्टेंट है। तो these all are the features in this video. तो इसको हम एक एक करके स्टेप बाय स्टेप समझने का प्रयास करते हैं। <clears throat> 24 अक्टूबर के दिन गुरुवार है, नेचुरल सी बात है, जब गुरु पुष्य नक्षत्र होता है उस दिन गुरुवार पड़ता है। तो 24 ऑफ अक्टूबर इस डेट को आप अपने दिमाग में फीड कर लीजिए अभी से, अपने चार्ट पे लिख लीजिए अपने घर के अंदर। 24 अक्टूबर को गुरु पुष्य नक्षत्र है, पूरा दिन, द होल कंप्लीट डे। तो इस दिन आपने क्या करना है, तो मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा और जो पॉइंट आपको अपने लिए अच्छा लगे आप उसे चूज कर लीजिए, नोट कर लीजिए और उसको करिए, ठीक है। तो सारे पॉइंट्स आप समझ लीजिए। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम जिन महिलाओं को अपने जीवन में अच्छी अपनी गृहस्थी चाहिए, अपनी मैरिड लाइफ में सब कुछ स्मूथ चाहिए, तो वो क्या करें। <clears throat> केले का पेड़ होगा घर के आसपास कोई मंदिर में, वहां पर एक लोटे में थोड़ा सा शक्कर, शक्कर या गुड़, थोड़े से चने की दाल, एक पीले फूल की तोड़ करके, पीला फूल तोड़ करके, और इन चीजों में थोड़ी सी हल्दी मिला के, और जल तो हो गई, इस पूरे लोटे के कॉम्बिनेशन को लेके जाएं और वहां पर बैठकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इसकी एक माला, केवल एक माला, और माला के बाद में भगवान श्री विष्णु श्री हरि की जो आरती है ओम जय जगदीश हरे, वो करनी है। और इस जल को केले की जड़ में, the root of the banana, इसमें डालकर प्रणाम कर, माथा टेक कर, और अपनी जो मैरिड लाइफ है उसकी खुशी के लिए पारिवारिक जो भी उतार चढ़ाव हैं उनकी बात करके माथा टेक के अपने घर आ जाना है। तो these all for the females, मतलब ये उपाय जो मैंने पॉइंट नंबर वन है ये सभी महिलाओं को करना चाहिए, ये सबके लिए, ये नहीं कि स्पेशली इन महिलाओं के लिए, ये ओवरऑल सबके लिए है। पॉइंट नंबर टू, <clears throat> जो बच्चे इस साल बोर्ड के एग्जाम देने वाले हैं, दसवीं में हैं या बारहवीं में हैं, उनके लिए क्या करना है, एक रोटी लेनी है, उस पर थोड़ा सा गुड़ रखना है, थोड़ी सी हल्दी रखनी है, थोड़े से चने की दाल रखनी है, और रोटी को फोल्ड करना है, हथेली पे रखना है और मुट्ठी को बंद कर लेना है। आफ्टर फाइव मिनट्स, पांच मिनट बाद वो फोल्डेड जो मुट्ठी है उसे ओपन करना है और वो जो रोल है वो गाय को अपने हाथों से खिला देना है। बहुत सिंपल एंड सॉफ्ट, उतना ही साइंटिफिक। बोर्ड एग्जामिनेशंस वालों के लिए और भी कुछ है मेरे पास, लेकिन वो इसके बाद बताऊंगा। अभी पॉइंट नंबर थ्री पर चलते हैं। अच्छा, कई महिलाएं ये चाहती हैं कि हमारे परिवार में सुख शांति बनी रहे, सभी सदस्यों के बीच में एक यूनाइटेडनेस रहे, एकता रहे, आत्मीयता रहे और थोड़ा सा प्रेम रहे, इक्वालिटी रहे, सब कुछ अच्छे से रहे। अपने पूरे परिवार के साथ इस दिन चौबीस अक्टूबर को आपने बैठ करके भगवान सत्यनारायण की कथा करनी है। उसमें साथ में दो चार चीजें रख लेना, जैसे गुड़ रख लेना, चना रख लेना, केला रख लेना और बूंदी के लड्डू रख लेना। इन चीजों से भोग लगाना अपने दरबार में, अपने घर के पूजा घर में। तो सत्यनारायण कथा के बाद विष्णु जी की आरती परिवार सहित करें, प्रार्थना करें परिवार में सब अच्छे से फलता फूलता रहे। तो ये है point number four overall family की सुख शांति के लिए। पांचवा पॉइंट है शत्रुता। अब कई बार ऐसा होता है कि शत्रुताएं हो जाती हैं, एनिमीज हो जाते हैं, आपके हिडन शत्रु होते हैं, यानी अनजाने शत्रु, पता नहीं होता कि कौन शत्रु है लेकिन कोई तो है, या फिर आपको पता है कि ये फलाना शत्रु है। इस दिन क्या करना है आपको, भैरव भगवान के मंदिर जाना है, यानी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर के दिन शाम को जा सकते हैं। भैरव भगवान के मंदिर अक्सर तौर पर दिन छिपने के बाद जाते हैं। तो जिनको शत्रुता से संबंधित कोई भी प्रकार का भय है, आपको लगता है आपके खिलाफ पॉलिटिकल चीजें करते हैं आपके ऑफिस में या कहीं पर भी एनीथिंग, भैरव जी के मंदिर जाना है एक दिया लेके, आटे का, आटे का दिया, ठीक है। उसमें चार बत्तियां लगा देनी है, यानी चौमुखी दिया, आटे का बनाना है, मिट्टी का नहीं लेना, ठीक है। और उसमें सरसों का तेल डालना है, चार बत्तियां लगानी है और भैरव जी के सामने उसे जला देना है, ठीक है। दो इमरती के पीस ले जाने हैं, इमरती के दो पीस भोग अर्पित कर देना है। भैरव भगवान जी की आरती करनी है उसी दिए से। उनकी चालीसा अगर आती हो वो भी कर लेना, नहीं तो केवल आरती कर लेना। प्रार्थना करना अपने अनजान शत्रु या फिर जिनको जानते हो वो शत्रु हैं, मतलब जाने या अनजाने शत्रु के लिए प्रार्थना करके माथा टेक के अपने घर को। ये वाला उपाय जो मैंने बताया अभी शत्रुता वाला, ये शाम को करना है दिन छिपने के बाद। बाकी इससे पहले जो मैंने उपाय बताए हैं वो उसके लिए कोई टाइम बाउंड नहीं है, आप कभी भी कर सकते हैं, ठीक है। पांच पॉइंट हो गए। पॉइंट नंबर सिक्स, बीमार, जो लोग बीमार रहते हैं क्या करना है, दो लौंग लेनी है, दो काली मिर्च लेनी है और आधा चम्मच काले तिल। दो लौंग, दो काली मिर्च और हाफ स्पून काले तिल हथेली पे रखने हैं, मुट्ठी बंद। लेफ्ट हैंड में, इस हाथ में तो ये हो गया, उल्टे हाथ में एक लोटा जल का। शिवलिंग पर चले जाओ, कोई भी घर के आसपास मंदिर हो, वहां पांच मिनट शांति से बैठ जाओ, शंकर जी का ध्यान कर लो, कोई मंत्र आता है वो कर लो, कुछ भी नहीं आता तो ध्यान कर लो सिर्फ। बेसिकली पर्पस है कि पांच मिनट तक इस चीज को मुट्ठी में रखना है, दैट इज द साइंस. पांच मिनट के बाद मुट्ठी खोल के जो भी चीजें हैं वो लोटे के अंदर जो जल है उसमें डाल देनी है और ओम नमः शिवाय बोलते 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 अर्पित कर देना। बस माथा टेको, प्रणाम करो, घर वापस। पॉइंट नंबर छह था बीमारियों के लिए, जिनको भी हेल्थ इश्यूज वगैरह रहते हैं उनसे जरूर करवाएं। नेक्स्ट पॉइंट, बोर्ड एग्जामिनेशंस का नंबर आ गया दोबारा। एक लोटा लेना है, उसमें थोड़ा सा गुड़ डालना है और थोड़ी सी हल्दी। सूर्य भगवान के सामने जाना है। दो चीजें करनी है बच्चों को, ये थोड़ा सा मुश्किल है। एक करना है गायत्री मंत्र। अभी मुश्किल क्यों है, इसमें थोड़ा सा आपको ज्यादा करना पड़ेगा। इकतीस बार या इकतालीस बार, या बच्चे थोड़ा सा अच्छे से कर सकते हैं तो एक माला सूर्य भगवान के फ्रंट खड़े होके एक सौ आठ बार, इकतीस बार या इकतालीस बार। कम कर सकते हैं तो इकतीस इकतालीस, और प्रॉपर कर सकते हैं तो एक माला यानी एक सौ आठ बार काउंट करके। और उसके बाद में वो जो जल है सूर्य भगवान को अर्पित कर देना है। तो एक तो ये चीज ध्यान रखनी है बस।
बोर्ड एग्जामिनेशन हो गया। इसके बाद पॉइंट अगला है कर्जा, जिनके ऊपर कर्जा बहुत रहता है। अब क्या करना है आपको, रोटी बनानी है गुड़ की। गुड़ को तोड़ लो, उसको थोड़ा सा जैसे वो कर देते हैं, तोड़ लेते हैं, तोड़ करके उसको रोटी में फिल कर दो। जैसे पराठा होता है ना, आलू का पराठा, तो आलू फिल कर दे, ऐसे गुड़ को थोड़ा तोड़कर बारीक करके पराठे में बना दो और उसमें कोई भी तेल ले लो, नॉर्मल रिफाइंड लेना रिफाइंड ले लो, देसी घी लेना, कुछ भी ले लो जो आपकी चॉइस है। दो या तीन पराठे बना लो गुड़ के, मीठे, और छोटे छोटे उनके पीसेस कर लो, दो तीन पराठों के छोटे छोटे पीसेस। आधे जो पीसेस हैं, जो आधे पीसेस हैं वो कौए को खिला दो और बचे हुए आधे काले कुत्ते को। काला ना मिले तो black and white, black and white ना मिले तो ब्राउन। कोशिश करनी है ब्लैक मिले, नहीं मिले तो ब्लैक एंड व्हाइट, वो भी ना मिले तो ब्राउन। तीनों ऑप्शन सीक्वेंस वाइज। और बाकी जो है कौए को, ठीक है, कर्जे के लिए। <clears throat> और एक मीठा पान, ये भी कर्जे में ही है, ये भी कर्जे वाले में ही ऐड कर लीजिए। एक मीठा पान बनवाना है हनुमान जी के मंदिर में शाम को अर्पित करके, माथा टेक के, अपनी प्रार्थना करके वापस। अगला पॉइंट है जिनके सपने पूरे नहीं होते, कई बच्चे होते हैं जिनकी डिजायर्स बहुत होती हैं, इच्छाएं होती हैं कि मन ही मन में है ना कि मेरे को ये चीज बनना है। छोटी मोटी इच्छाएं नहीं होती, इच्छाएं होती हैं जो <laughs> लाइफ लॉन्ग होती हैं। ऐसे नहीं कि मुझे ये चीज चाहिए, मुझे गाड़ी चाहिए, स्कूटी चाहिए, ये इच्छा, ये इच्छाएं नहीं होती, ये चेंज होती रहती हैं। जो एक आपका गोल होता है, टास्क होता है, तो दैट इज कॉल्ड ड्रीम्स. आपके जो सपने हैं, कोई भी एक सपना, दस मिनट बैठ जाएं अपने घर के मंदिर में, ध्यान करें बैठ करके, उसी सपने के बारे में बार बार सोचें। It all about fifteen minutes. इसे त्राटक बोलते हैं, बड़ी प्राचीन विद्या है। जब आप किसी शुभ मुहूर्त में, अब जैसा कि 24 अक्टूबर को ये बड़ा पावरफुल मुहूर्त है, तो जब किसी शुभ मुहूर्त में आप कंसंट्रेट करते हैं अपने आज्ञा चक्र पर, ऊन का आसन लेके बैठ जाएं, आज्ञा चक्र पर कंसंट्रेट करें आंख बंद करके, तो that is the meaning of trataka. बड़ी प्राचीन विद्या है। आज्ञा चक्र एक्टिव हो जाता है। तो 10-15 मिनट ध्यान करें, रिलैक्स्ड करें और याद करें कि आज यानी 24 अक्टूबर को ये बहुत पावरफुल शुभ दिन है। आज मैं जो सोच रहा हूं, आंखें बंद कर कर ध्यान कर रहा हूं, मेरा जो ड्रीम है, सपना है, ये जल्दी से जल्दी फुलफिल हो रहा है। 10-15 मिनट के कंसंट्रेशन के बाद में अपने जो भी भगवान हैं प्रणाम करें, माथा टेक कर उठ जाएं। शॉपिंग करने की बड़ी इच्छा है, गोल्ड खरीदना है, सिल्वर खरीदना है, या कोई भी शुभ सामान की शॉपिंग करनी है, घर में कुछ भी फ्रिज वगैरह, ऐसे जो आइटम्स होते हैं घर के कैजुअल आइटम्स, गाड़ी वगैरह की बात नहीं कर रहा, उसके लिए मुहूर्त अलग से निकलता है, ये वो वाला मुहूर्त नहीं है। मकान खरीदना, गाड़ी खरीदना, ये वो मुहूर्त नहीं है।
जैसे गोल्ड और सिल्वर हो गए, शादी वगैरह के लिए शॉपिंग हो गई, या घर में कुछ फ्रिज खरीदना है और इलेक्ट्रॉनिक गुड्स छोटे मोटे ये वाले, जिनके लिए मुहूर्त की जरूरत नहीं पड़ती बेसिकली, इस तरह की शॉपिंग्स, तो ये बड़ा शुभ है और खासकर गोल्ड सिल्वर बड़ा शुभ है इस दिन। एक आखिरी चीज और आपके बुजुर्गों के लिए, आपके पितरों के लिए, एक लोटा ले लें, उसमें जल डाल लें, काले तिल डाल लें, थोड़े से जौ आते हैं और थोड़ा सा कच्चा दूध, इन सब चीजों को जल में मिला के, लोटे में मिला के, स्टील का लोटा ले लें, ठीक है, और पीपल के पेड़ के पास चले जाएं, अपने पितरों का ध्यान करें। और वैसे भी उस दिन तो संयोग से गुरुवार है, गुरुवार मतलब विष्णु जी, विष्णु जी का संबंध है किससे? आपके एंसेस्टर से, यानी पितरों से। पीपल के वृक्ष में जल डाल दें, ओम पितृभ्यो नमः, ओम पितृभ्यो नमः ये बोलते हुए माथा टेक लें, अपने पितरों की ब्लेसिंग्स के लिए प्रार्थना करें और आपके पितर अच्छे से रहें, ये भी आप पीपल से जहां जाएंगे पीपल पर वहां प्रार्थना कर लें। दो मिनट, दो दो मिनट के उपाय हैं, जितने भी ये पूरे कंप्लीट ग्यारह उपाय हैं, पूरा पैकेज बनाया आपके लिए। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करेंगे। Twenty fourth of October, the biggest day of the year, साल जाते जाते सबसे ताकतवर दिन देके जा रहा है। तो ये जो उपाय मैंने बताए हैं, इन्हें दोबारा से वीडियो को एक बार रिवाइंड करके देख लेना, जो भी चीज फैक्ट क्लियर क्लीन ना हो। और ये दिन बिल्कुल गलती से मिस ना करें। अपने रिलेटिव्स हैं, फ्रेंड्स हैं, फैमिली है, जो भी है उन्हें शेयर करें, कलीग्स हैं उन्हें शेयर करें। कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूलिएगा, हर एक व्यक्ति या फिर जो आपके फेवरेट भगवान है उनका नाम। एक लाइक का बटन है नीचे, उसे हर व्यक्ति प्रेस करेगा और शेयर भी आप सभी करेंगे। तो 24 अक्टूबर को आपने ये इनमें से उपाय चूज करके करने हैं। मैं kumkumanandshree दिल्ली के स्टूडियो से आप प्रोग्राम देख रहे थे। अगर आपको जन्म कुंडली संबंधित, वास्तु संबंधित, किसी भी शुभ मुहूर्त संबंधित अपॉइंटमेंट्स लेनी है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपनी अपॉइंटमेंट्स बुक कर सकते हैं। कुमकुमानंद ग्रुप के साथ में आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूं। राधे राधे, जय माता दी। Thank you so much once again.